दिल्ली विधान सभा चुनाव का किसी भीवक्त बिगुल बज सकता है इससे देखती हुए राजनितिक दल चुनावी मोड में आ गए है नेता अपनी सभाव और प्रेस बफरिंग में एक दूसरे पर निशाना साथ रहे हैं इसी कर्म में केंदरिय मंतरी और दिल्ली बिजेपी के प्रभारी प्रकाश जावेडकर ने कहा कि पार्टी परधान मंतरी नरेंदर मोडी के चहरे को आगे रहकर चुनाव लड़ेगी बुदवार को जावेडकर ने दिल्ली में प्रेस कोंफरेंस कर कहा कि वर्ष 2020 में पहला चुनाव दिल्ली विधान सभा का है बिजेपी बहतर तरीके से चुनाव लड़ेगी और अच्छे नतीजे लेकर आएगी हम पीम मोदी के कामों को जनता के सामने रखेंगे साथ ही अगले पांस साल क्या करेंगे ये भी लोगों के सामने रखेंगे जावेडकर ने आम आदमी बिजेपी की सता है लेकिन आप सरकार ने नीगम के विकास कारियों का गला घोटने का काम किया है दिल्ली में लोग बोलते हैं पहले साड़े चार साल सोते रहे आखरी समय में काम करने की कोशिश कर रहे हैं उन्होंने कहा कि अब हम रोज दोपहर बारा बज़े से एक चुनाव से जुड़े अलग-अलग मुद्दों को मीडिया के सामने रखेंगे दिल्ली बिजेपी के प्रभारी ने कहा कि आने वाले पांच जनवरी को केंद्री ग्रह मंतरी और बिजेपी के रास्टी अध्यक्ष अमिश शाह 15,000 बूत कारेकर्टाव को दिल्ली में इंद इछले हफ्ते बैठत की शुरुवात की थी समझा जा रहा है कि इसी हफ्ते आयोग-चुनाव की तारीकों का एलान कर सकता है नए वर्ष की सबको शुकाना है यह 2020 आपको बहुत सफल वर्ष रहे और देश को भी तरकी का वर्ष रहे यही सब की आज इच्छा है 2020 में पहला चुनाव दिल्ली का है दिल्ली का चुनाव भारतिय जन्तापाथी पूरी ताकत से लड़ेगी और बहुत शांदार सफलता हम पाएंगे विजय का हमें आत्मविश्वास है क्योंकि हम पॉजिटिव अजेंडा लेकर जाने मोदी सरकार ने दिल्ली के लिए इतने काम किये वह भी जन्ता के सामने रखेंगे आने वाले पास साल में क्या करेंगे इसका भी हिसाब रखेंगे और पिछले पास साल में क्या नहीं हुआ और कैसे हुआ ये भी लोगों को बता रहे तो एक पॉजिटिव केंप है इसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल